प्रदानमंत्री कोण मने नियो मोधी जी ठीक है वैसे मोधी जी ठीक है मोधी जी या मैं तो निको समोग सबूड करता हूँ हिंदुत्य के कारण डवलप्मेंट के कारण या ठिसके कारण यह बता हूँ लाग्रेस आप जो हुआ हो जन्ता जयहो जन्ता भारत में तरह तरह डोग रहते हैं और हर किसी का अपना-पना व्यपार है फिलाल हम इरिक्षा में बैठे हैं, तो इरिक्षा चालग भी होते हैं, अब इरिक्षा जो चलाते हैं, उनकी जिन्दगी को भी समझना जरूरी है, क्या वो लोग जब राजनीती में उतरते हैं, जब चुनाव आता है, तो किधर जाते हैं, किस पार्टी को वोड देते हैं, और उनको चहिए क्या होता है यह जानना जरूरी है तो सबसे पहले जो बिल्कुल कमान समाले हुए है उन्हें से पूछता हूं मैं कहा रहा हूं जैसे आप लोग को जरूरते ऐसी क्या रहती है जो सरकार से उम्मीद रहती कि भई सरकार यह वहला काम क्रफ़जा तो बहुत ब आप जैसरे बना कवाटर करते खाली करें कहां जाएगा हूं अइक बात कर रहे हैं मैं एक बात कर रहा है जनरल बात कर नहीं जब आते हैं एक था राजनितिक बात क्योंकि वोट तो असब 18 साल से उपर सभी लोगों चुके हैं तो जब चुनाओं आता है तो क्या उम्मीद द्रक्ते हैं कि हमारा नेता यह काम कर देगा हमारा चान। मोरें यह तो tha ना कर कर रहे हैं कि Colorado रोहे प्रडानमंघर 2009 ते तो प्रदार मंत्री की बात कर रहे हैं तो प्रदार मंत्री में राहूल गांती अच्छा लगेंगे या नरेंदर मोधी जी मोधी जी जाधा पसंद है ब्यूंक्यु पसंदे मोधीं की Maya says Peace मतला बीजेपी और कम आशे लगता है बीजेपी बोले करह रहा है वह और रहा है वो अच्छाँ कर रहे हैं तो दामी जी के काम को लेकर के क्या बोलो गया यहां के जो विधायक है और कैबिनेट मिलिस्टर भी है अगरवाल जी वो वो उनके काम को लेकर के क्या बोलो गया काम काम तो सर निताल लोग करी रहें पर अब्र क्या बोलू। मैं इसे हैं लेकिन यह है कि वोटर के मामले में देखा जाए तो बीजेपी की वोटर बीजेपी के वोट करते हैं अगर यही चीज कॉंग्रेस कर रही होती हिंदुतु की बाद अगर कॉंग्रेस कर रही होती है लेकिन जब चुनाओं आते हैं तो हिंदुतों का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा हो जाता है या कोई डेवलप्मेंट या कोई काम देखने की जरूत रहती है लेकिन ज्यादा तर तो ऐसा बोलते हैं लोग की नहीं यह जैसे इन्होंने बोल दिया कि हिंदुतों की बात बीजेपी करती है इस वह से हम बीजेपी तरफ रहते हैं आईकर आउसे लोग है जो चाहते तो हैं ओफ दी कैमरा कुչ बहुत सारी बाते बोलते हैं लेकिन जब कैमरा सामने आता है तो वहाँ पर बोलते नहीं वो डर जाते हैं इस बडको मिटाने के लिए, इसी डर को खतम करने के लिए मैं इनके साथ बैठ करके जहांभी जाता हूँ, साथ में बैठ करके बात कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ और आपको बताता हूँ कि आखिर अक्चुल में जो लोग grounded हैं जो लोग जमीन से जुड़े हैं, उनकी समस्या और साथ में वो क्या चाहते हैं, उनका विजन क्या है, और साथ पार्टियों को लेकर के क्या सोचते हैं, ये भी बड़ी बात है। जो भी जानकारी होगी, जैहो जनता के माद्यम से आप लोग देखते रहेंगे।